टेंथ और ट्वेल्थ का एग्जाम आ रहा है दोस्तों, और हमारे गोरखपुर वाले एग्जाम देने के लिए हमेशा से तैयार रहते हैं, लेकिन इस बार एग्जाम कड़ा होने वाला है। लेकिन उसी बीच हम आज एक्सीलेंट कोचिंग सेंटर हाटा बाजार में हैं और आज हम छोटे बच्चों से बात करने वाले हैं। ये छोटे बच्चे वो हैं जो आपको टेंथ और ट्वेल्थ के एग्जाम के बारे में बताएंगे। हालांकि टेंथ और ट्वेल्थ के एग्जाम में कितनी कठिनाइयाँ होती हैं ये गोरखपुर वालों से बेहतर कोई जान नहीं सकता, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जहां बाराबंकी वाले, लखनऊ वाले और तमाम शहरों के बच्चे आगे बढ़ जाते हैं और हमारे गांव के ग्रामीण बच्चे भी मेहनत तो करते हैं लेकिन वो हौसला उन्हें नहीं मिल पाता। इसी बीच एक्सीलेंट कोचिंग सेंटर एक नई मुहिम लाया है। ये बच्चों को उससे पहले की तैयारियां कराता है। सबसे पहले बच्चों से इंटरेक्शन होगी, फिर यहाँ के सर से इंटरेक्शन होगी और हम बताएंगे कि ये एक्सीलेंट कोचिंग सेंटर वाकई में कितना एक्सीलेंट काम करता है। आज थोड़ी जानकारी ले ली जाए। सबसे पहले एक बार तालियां आप लोग बजा दो। वजह यह है कि जिस तरीके से ये बच्चे आपको दिख रहे हैं ना, वाकई में टीचर्स यहाँ पे बहुत बड़ा रोल अदा करते हैं। सबसे पहले थोड़ी टीचर से बात हो जाए। सर मैं आपसे चाहूँगा थोड़ी आपसे बात हो जाए, क्योंकि हम बच्चों के बीच बहुत कम आते हैं और जब भी आते हैं ना तो सबसे पहले हमारी कोशिश रहती है कि वाकई में जो अलग काम कर रहे हैं, गोरखपुर को आगे बढ़ा रहे हैं, उनको थोड़ी सी, उनसे थोड़ी सी बात हो जाए, थोड़ी सी चीज़ें। सबसे पहले सर बहुत बहुत Gorakhpur Dastak पे स्वागत। और मेरा सवाल है, इधर बच्चों के सामने आ जाइए क्योंकि वहाँ आपके बच्चे यहाँ पे तमाम दिख रहे हैं। सबसे पहले एक्सीलेंट कोचिंग सेंटर नाम बड़ा यूनिक है और इसके बारे में जो सुना है वो भी यूनिक है। सबसे पहले मेरा सवाल है, जिस तरीके से आप टेंथ ट्वेल्थ से पहले की तैयारियां कराते हैं, मैंने शुरू में कहा कि आप फोर्थ से लेके नाइन्थ तक ऐसी तैयारियां कराते हैं ताकि बच्चों को इलेवेंथ और ट्वेल्थ या टेंथ में कोई परेशानी ना होती है। सबसे पहले अपना नाम बता दीजिए और इस कोचिंग के बारे में थोड़ी सी बात बता दीजिए और क्यों अलग ये कोचिंग कर रहा है उसके बारे में बता दीजिए, क्योंकि हमारी कोशिश रहती है ना कि जो गोरखपुर में भाई साहब अच्छा कर रहा है उनको आगे हम बढ़ाएंगे। बस आप ऐसे ही आ, सर सबसे पहले एक्सीलेंट कोचिंग सेंटर के बारे में कुछ बताइए।
सबसे पहले तो सर धन्यवाद आपका। जब मैंने टेंथ की परीक्षा पास की थी, चूँकि मैंने टेंथ की परीक्षा पास की तो मैंने देखा कि किस प्रकार से पढ़ना चाहिए, क्या चीज़ें हैं।
हम्म
और जब टेंथ की परीक्षा पास हमने कर ली तो उसके बाद से ही मैं बच्चों में रिलेट होने लगा। जो छोटे बच्चे थे उनको बताते थे कि ऐसे तैयारी करो, ये बेस है, ये चीज़ें हैं, ये नहीं है, ऐसे प्रिपरेशन करना है। तो उसके बाद से तब से हमने स्टार्ट कर दिया था बच्चों को प्रिपेयर करना।
हम्म। हाँ हाँ।
धीरे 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 करते करते आज, हालांकि पढ़ा तो रहे हैं, मैं 2014 से ही पढ़ा रहा हूँ, लेकिन धीरे धीरे इतना टाइम स्पेंड हुआ।
हाँ हाँ। हम्म।
आज का जो डेट है तो मैं क्या करता हूँ, जैसे छोटे बच्चे जो हैं, जैसे मान लीजिए जो सिक्स का बच्चा है, सेवन का बच्चा है, एट का बच्चा है, खासकर जो नाइन्थ के बच्चे हैं, इन बच्चों को बोर्ड परीक्षा की तैयारी के लिए, इन बच्चों को बोर्ड परीक्षा की तैयारी कराने के लिए मैं पहले से उनको प्रिपेयर कर देता हूँ उनको सिलेबस के प्रति कि आपको क्या पढ़ना है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। बच्चों के पास ले फोकस नज़दीक से एकदम, हाँ बोलिए। आप बोलिए। हम्म हम्म।
किसी कंपटीशन एग्जाम को देना होता है तो हम लोगों को स्पेशली अगर बच्चा टेंथ पढ़ रहा है, ट्वेल्थ कर रहा है, उसको करने के बाद बच्चा जाता है प्रिपरेशन करने।
हम्म
प्रिपरेशन करेगा दो साल, तीन साल, चार साल, चूँकि मैं फेस किया हूँ, प्रिपरेशन करने के बाद भी उसका नहीं होता है।
हम्म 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 हम्म।
तो मैं ये सोचता हूँ कि जो बच्चा अभी नाइन्थ में है, टेंथ में है, एट्थ में है, उसको कुछ चीज़ें बताई जाएँ उसके बारे में, जो कंपटीशन एग्ज़ाम में आते हैं।
हाँ हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ।
जैसे बच्चों से मैंने चर्चा किया रीजनिंग क्या, रीजनिंग जानते हो तुम लोग?
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
बच्चों ने कहा सर ये क्या होता है, रीजनिंग क्या होता है?
हाँ हाँ हम्म हम्म।
क्या मैथ के अकॉर्डिंग होता है, मैथ में भी रीजनिंग आती है, हर इंग्लिश में भी रीजनिंग आता है।
हम्म।
तो ये रीजनिंग होता है आपके माइंड को चेक करने के लिए कि आपका माइंड कितना वर्क कर रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म
तो ये सारी चीज़ें देखें तो उसके बाद हमने एक परीक्षा चालू कराई जो हर महीने एक टेस्ट के रूप में होती है, उसका नाम हमने रखा है एमसीटी, मंथली कॉम्पिटिटिव टेस्ट के नाम से, मासिक प्रतियोगी परीक्षा।
हाँ। हाँ हाँ। अच्छा। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ।
जैसे बच्चे ये दिमाग में बना लेते हैं कि हमको 10 पास करना है अभी, हमको ट्वेल्थ पास करना, उसके बाद हम तैयारी करेंगे।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
ये आज के समय में लोगों के दिमाग में बस चुका है।
हाँ
और आप देख रहे होंगे सर कि बहुत सारे युवा जो हैं तैयारी कर रहे हैं आठ साल से, दस साल से, पाँच साल से, सात साल से।
हाँ हाँ।
और आज स्थिति ये है चूँकि सरकार भी इतना सारी नौकरियां निकाल नहीं पा रही है, जो निकाल रही है वो फाइनल नहीं कर पा रही है, तो कुछ ना कुछ अगर हमारे में एक्स्ट्रा नहीं होगा ना तो हम बाकी बच्चों से फाइट नहीं कर पाएंगे, वैसे ही हम बाहर हो जाएंगे लड़ाई से।
हाँ। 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 हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो हमारे अंदर कुछ एक्स्ट्रा आना चाहिए, तो उस एक्स्ट्रा के लिए जब हमारा माइंड पहले से ही तैयार रहेगा तो एमसीटी इसी बेस पे हमने लाया।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म
एमसीटी मैं करा कराता हूँ, जैसे हर मंथ टेस्ट कराता हूँ उसका, पंद्रह से बीस क्वेश्चन उसमें आते हैं, रीजनिंग के भी होते हैं, मैथ के भी होते हैं, इंग्लिश के भी होते हैं।
हाँ। अच्छा। अच्छा। तो ये कितने क्लास का होता है? एमसीटी कितने क्लास का होता है सर?
ये मैं सिक्स से बच्चों को ऐड करता हूँ, क्लास 6 से ट्वेल्थ तक के बच्चे होते हैं।
अच्छा अच्छा। एक ही साथ पूरा?
हाँ, एक ही साथ कराते हैं सारे।
तो छह वाला 10 के साथ कैसे कंपेयर करेगा, ये वाली चीजें होंगी?
नहीं, वो तो सही है, लेकिन जैसे कई चीज़ें हैं ना, छः वाले बच्चे के पास भी कुछ यूनिक आ रहा है कि इस चीज़ को देखना चाहिए, वो दस के लिए भी नया है।
हाँ। हाँ हाँ। अच्छा।
देखिए दोनों बच्चों के लिए भी वो नया है, वो दोनों बच्चों के लिए एक जैसा नहीं है, दोनों बच्चों के लिए भी नया ही है वह।
हाँ हाँ हाँ। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो अच्छा, पूछते भी हैं बच्चे सर ये कैसे हुआ, तो देखिए अगर आप बहुत कुछ बता बता रहे हैं, बहुत लंबा चौड़ा बता रहे हैं लास्ट में, कंपटीशन तैयारी करने गया उस समय आपने बताया तो नहीं पकड़ पा रहा है, लेकिन अगर शुरुआत से उसके दिमाग में रहेगा अच्छा सर ने तो बताया था कि हाँ स्क्वायर वाला प्लस हो रहा है, इसका स्क्वायर प्लस हो रहा है, इसका स्क्वायर प्लस हो रहा है, तो लग रहा है यही है क्या, तो उसका दिमाग कुछ तो वर्क करेगा।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
उस समय हमने पढ़ा था, तो उस समय हमने पढ़ा था ये यहाँ काम आ रहा है, कुछ तो काम कर रहा है।
हम्म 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 हम्म
तो ये थोड़ा सा जोड़ने का तरीका है।
हम्म।
और सिक्स का बच्चा भी कंपटीशन एग्जाम भी तो नहीं देगा सर, सिक्स का बच्चा कंपटीशन एग्जाम भी तो नहीं देगा, लेकिन सिक्स वाला बच्चा जब टेन तक जाएगा तो इसमें वो माहिर हो जाएगा, इस चीज़ में माहिर हो जाएगा।
हम्म। हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म।
तो हो सकता है जो मैंने मेहनत उस सिक्स के बच्चे के लिए की है वो ट्वेल्थ पास करने के बाद एक ही अटेम्प्ट में कोई कंपटीशन एग्जाम निकाल ले, एक ही अटेम्प्ट में निकाल ले।
हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म। यानी कहा जा रहा है कि जिस तरीके से आपने बताया कि बेस स्ट्रांग होना चाहिए, तो अगर बेस स्ट्रांग होगा तो वाकई में हमारे गोरखपुर के बच्चे पूरे देश में नंबर वन छाए रहेंगे और इस वजह से आप अलग कर रहे हैं, यही आप कहना चाह रहे हो सर?
हाँ सर, एकदम सही।